प्रदेश में सायल सरकार की मुश्किले थमने का नाम नहीं ले रही है 36 गड़ में पटवारियों की अनिश्यत काली नहरताल का आज तीसरा दिन जारी है प्रदेश में 5000 पटवारी भुईया अप में गड़ बड़ी समेथ अपनी 32 सूत्रिय मांगो को लेकर धरना दे रहे हैं इसका सीधा असर राजस्व विभाग के कामकाश पर पड़ रहा है आपको बता दे प्रदेश में 5000 पटवारी आज जुलाई से अनिश्यत काली नहरताल पर है इनका कहना है कि भुईया अप की समस्याओं के कारण कामकाश में भारी बाधाय आ रही है जिससे जनता को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है महीं उनकी मांग है कि साइस सरकार आउनलाइन काम करने के लिए सुविधा उपलब्ध कराए दरसल पटवारी लंबे समय से मांग कर रहे है कि उन्हें कम्प्यूटर, लैप्टॉप, प्रिंटर, स्कैनर और इंटरनेट की सुईदा दीच है पटवारियों ने किसानों के लिए सॉफ्ट्वेर में सुधार करने को भी कहा था सॉफ्ट्वेर में गड़बडियों के लिए अधिकारियों को जिम्मेदार भी बताया था और कारवाई करने के लिए कहा था पटवारियों ने राजस्व सचीव को अपना ग्यापन सौंपा था लेकिन सुनवाई नहीं हुए अब देखने वाली बात ये होगी कि साइस सरकार इनकी मांग ये पूरी करती है या नहीं इस वीडियो में फिलाल भी इतना ही है ये वीडियो पसंदाओ तो इसको लाइक करें शेयर करें और चत्ते सब्सक्राइब करने के लिए खबर वेबाग को सब्सक्राइब करना भूलें